सो गाइस अगर आप google pay, phone pe, paytm या फिर किसी भी तरीके का UPI account का इस्तेमाल करते हो तो गाइस रिक्वेस्ट है अलर्ट हो जाओ, क्योंकि गाइस अभी इंडिया में एक बहुत ही नया तरीके का fraud UPI यूजर के साथ हो रहा है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि बिना ओटीपी, बिना कार्ड डिटेल्स एंड बिना अकाउंट डिटेल्स के भी आपका UPI account हैक हो सकता है, वो भी सिर्फ एक मैसेज आने से, तो क्या आप विश्वास करोगे? ऑब्वियसली नहीं करोगे, लेकिन ये ऑलरेडी लोगों के साथ हो चुका है। Gaurav के साथ 52,000 एंड Satnam Singh के साथ 90,000 का fraud हो चुका है। एंड गाइस इस scam में scammers ने क्या किया, इन दोनों को सिंपली एक मैसेज सेंड किया जो आप लोग देख रहे हो। इस मैसेज को सेंड किया जिससे इन दोनों का UPI account को हैक कर लिया। इनके अकाउंट में इतना ही पैसा था, इसलिए scammers ने इनके साथ इतना ही fraud कर पाया। अगर मान लो इनके अकाउंट में 10 लाख भी होता तो चुटकियों में पूरा बैंक अकाउंट स्कैमर साफ कर देता था। एक्चुअली गाइस इन दोनों ने मुझे पूरा प्रूफ के साथ ईमेल किया था, मैसेज का स्क्रीनशॉट एंड पैसा कटने वाला स्क्रीनशॉट, पूरा प्रूफ इन्होंने मुझे सेंड किया था। एंड जब मैंने चेक किया तुरंत इन दोनों को कॉल किया एंड कॉल करके बात किया। एंड जब उन लोगों ने मुझे बताया कि कैसे उनके साथ fraud हुआ, सीरियसली गाइस मैं और भी ज्यादा शॉक हो गया। सो गाइस आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप google pay, phone pe, paytm का इस्तेमाल करते हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कैसे इनका UPI account को हैक किया एंड UPI account को हैक करके कितने समय में इनका पूरा बैंक अकाउंट खाली किया scammers ने एंड इन्होंने क्या मिस्टेक किया था, पूरा डिटेल्स में आप लोग जानने वाले हो। एंड सबसे इंपॉर्टेंट गाइस, इस scam में बिना ओटीपी के इतना बड़ा ट्रांजैक्शन किया गया। सो गाइस एक्चुअली मैं आप लोगों को एक कॉल रिकॉर्ड सुनाने वाला हूं, छोटा सा कॉल रिकॉर्ड जो मैंने Gaurav के साथ कॉल पे बात किया था। प्लीज अगर आप भी एक UPI यूजर हो तो इस रिकॉर्ड को ध्यान से समझना। अगर आप इस रिकॉर्ड को सुनते हो तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि लोगों के साथ किस तरीके से fraud हो रहा है एंड इन दोनों के साथ कैसे fraud हुआ।
हाँ जी, मैंने ना एक कुरियर भेजा हुआ था मतलब इंश्योरेंस कंपनी वालों को।
ओके।
सो मैं वो श्री मारुति कुरियर के नाम से उनकी कंपनी थी।
ओके।
सो मैं कुरियर ट्रैक करने के लिए मैंने यूँ लिखा track Maruti courier service.
Okay.
So उसमें जो सबसे ऊपर वाला आया ना साइट की fraud थी, वो मेरे को बाद में पता चला।
हम्म या। अच्छा गूगल गूगल में गूगल में एक वेबसाइट से आपने ट्रैक किया राइट?
हम्म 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 तो सर जैसे ही मैंने वो ट्रैक करने लगा तो कुछ ट्रैक हो नहीं रहा था अच्छी तरह तो साइड में ना अपने आप ये कॉन्टेक्ट अस का आ गया था कस्टमर केयर का नंबर।
ओके हम्म। ओके।
सो मैंने उनको कांटेक्ट करा था तो कांटेक्ट करने के बाद उनके मतलब मेरे को लगा कि वो कस्टमर केयर वाले ही है।
ओके।
सो मैंने थोड़ा बहुत बात करा तो उन्होंने यूँ कही थी कि आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस रह रहा है तो आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए एंड आफ्टर दैट आप आपका कुरियर मिल जाएगा।
हम्म। ओके। अच्छा।
सो मैंने जैसे रजिस्ट्रेशन के लिए प्रोसेस बताते गए, उन्होंने पता नहीं क्या कुछ ना साइट सी भेजी थी मेरे को एक
हम्म। और मैं एक लिंक भेजा था आपको राइट?
नाम से कुछ।
उस लिंक से आपने रजिस्ट्रेशन किया।
हाँ जी, उसमें मेरी डिटेल्स थी, जैसे मेरा नाम, बैंक का नाम एंड मैंने बहुत ही बड़ी गलती कर दी, मैंने उसमें अपना पिन भर दिया।
ओके। हम्म। UPI pin.
हाँ जी हाँ जी।
बस इतना ही शेयर किया था?
हाँ जी।
कुछ ओटीपी ओटीपी शेयर नहीं किया आपने?
कुछ ओटीपी नहीं, कुछ नहीं, नथिंग सर। एंड फिर मेरे को जैसे डाउट होया कि ना उन उधर ना अमाउंट भी लिखने के लिए पाँच रुपये मैंने जैसे पाँच उन्होंने कही थी पाँच रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस है।
ओके.
सो, मेरे अकाउंट में से पाँच रुपये डिडक्ट हो गए थे।
ओके.
सो, मेरे को डाउट आया कि पाँच रुपये कैसे डिडक्ट डिडक्ट हो क्योंकि यूपीआई पिन तो काफ़ी का सेम भी हो सकता है।
Yes obviously.
And I don't know शायद वो ऐप में से उन्होंने मेरा फ़ोन हैक कर लिया या कर, क्या करा।
हम्म। बट phone आपका यू मुझे लगता है कि आपका UPI account हैक हुआ है बट UPI account हैक सिर्फ यूपीआई पिन से तो पॉसिबल नहीं है ना यूपीआई पिन है नाम से।
तो मेरे अकाउंट में बस
तो ये कंफ्यूजन यहाँ पर।
डोंट
उसके बाद पेमेंट उसके बाद बताइए फिर से।
फिर उसके बाद सर दो तीन चार पाँच मिनट बाद ना मेरे पाँच रुपए कट गए थे अकाउंट में से।
ओके.
मतलब मैंने उनसे थोड़ा आर्ग्यू भी करा था कि सर ये यूपीआई पिन तो मैं ऐसे भर नहीं सकता बट थोड़ी अर्जेंसी थी।
ओके.
एक्चुअली सर मैं बताऊँ तो अभी मेरे एक मंथ भी नहीं हुआ मेरे फादर एक्सपायर हो गए थे।
ओके.
सो, उसके क्लेम के लिए मैंने जो डॉक्यूमेंट्स और बिल्स एंड फर्दर वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स थी वो मैं कुरियर के सर्विस की कंपनी के उससे विया से मैं महाराष्ट्र जो मेन ब्रांच थी ना एसबीआई इंश्योरेंस की उधर भेज रहा था।
ओके.
तो उसके लिए मैंने ट्रैक करा था एंड फिर जैसे पाँच रुपये कट गए तो मेरा थोड़ा बहुत डाउट रहा था बट मेरे को थोड़ा और भी काम थे तो मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। फिर अगले दिन एग्जैक्ट जैसे साढ़े छः बजे हुए थे दस तारीख को एकदम से बावन हज़ार रुपये डेबिटेड का सीधा मैसेज आया।
Okay. या oh my God okay.
And only बावन हज़ार दो सौ समथिंग अमाउंट था तो सीधा बावन हज़ार रुपये कट गए।
हम्म।
फिर उसी टाइम मैंने अपने ब्रदर को कॉल करा, उन्होंने कही कि साइबर सिक्योरिटी वालों को कॉल करो। सो उनको भी कॉल करा, फिर तो जो कंप्लेंट कम वो मेरी साढ़े दस साढ़े नौ बजे तक रजिस्टर हुई थी रात को, साढ़े छः बजे fraud हुआ था। एंड फिर मैंने आरबीआई वालों को भी कॉल करा था तो उन्होंने मेरा अकाउंट फ्रीज तो कर दिया था, बट दो सौ रुपये बचे हुए थे, वैसे कुछ बचा हुआ तो था नहीं।
एक्चुअली गाइस इन दोनों के केस में बिल्कुल सेम तरीके से fraud हुआ है। वैसे तो scammers अलग अलग थे, लेकिन fraud बिल्कुल एक ही तरीके से हुआ है। एक्चुअली इन दोनों ने क्या किया, एक व्यक्ति कोरियर के द्वारा सामान कहीं और बेच रहा था एंड एक व्यक्ति कोरियर के द्वारा कुछ सामान मंगा रहा था एंड इन दोनों के कोरियर असली लोकेशन पर नहीं पहुंचा, तो इन लोगों ने क्या किया कि लाइव लोकेशन को ट्रैक किया। अब लाइव लोकेशन को कैसे ट्रैक करते हैं, आप जब भी कुछ कोरियर करते हो या फिर कुछ कोरियर आपको आता है तो आपको एक ट्रैकिंग आईडी नंबर मिलता है एंड वो ट्रैकिंग आईडी आप गूगल पर जाकर चेक कर सकते हो कि आपका सामान कहाँ तक पहुंचा है। तो इन दोनों ने भी वही किया, सिंपली गूगल पर गए एंड गूगल पर सर्च किया कि कैसे ट्रैक करना है। वहां पर एक वेबसाइट आया, वहां पर जाकर उन लोगों ने ट्रैकिंग आईडी डाला एंड वहां पर सबमिट किया एंड उन लोगों को लाइव लोकेशन नहीं दिखा रहा था, कुछ फॉल्ट दिखा रहा था, प्रॉब्लम दिखा रहा था। तो उन्होंने क्या किया, नीचे चेक किया, नीचे एक कस्टमर केयर का नंबर दिया हुआ था, तो उन दोनों ने उस कस्टमर केयर को कॉल किया। वैसे तो वो कस्टमर केयर नहीं था, वो एक fraud था एंड वो वेबसाइट भी एक fraud ने खुद से बनाया हुआ वेबसाइट था। एंड scammers ने बोला कि कुछ अभी होली गया था, राइट, तो होली के द्वारा हॉलीडे था एंड उसी चक्कर में आपका सामान थोड़ा सा लेट हो गया है, तो आपको मैं एक लिंक भेज रहा हूं, वहां पर आप अपना नाम एंड यूपीआई नंबर सबमिट कर दीजिए। तो उन्होंने क्या किया, सिंपली लिंक पर क्लिक किया एंड सिर्फ अपना नाम एंड जो यूपीआई पिन होता है वो सबमिट कर दिया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि उसके पास आ, उनका यूपीआई पिन चला गया उस स्कैमर के पास। उसके बाद उस स्कैमर्स ने इन दोनों के phone पर एक मैसेज सेंड किया, जिससे scammers ने इन दोनों का यूपीआई अकाउंट को हैक कर लिया। अब हैक करने के बाद तो सिंपली सिर्फ यूपीआई पिन डालना है एंड आप पेमेंट कर सकते हो। ये तो आप लोगों को भी पता होगा अगर आप एक यूपीआई यूजर हो तो। एंड जब भी आप यूपीआई से कुछ भी पैसा ट्रांसफर करते हो किसी को, चाहे वो जितना भी बड़ा अमाउंट ही क्यों ना हो, ओटीपी नहीं चाहिए, राइट। बिल्कुल इसी तरीके से इन दोनों के साथ fraud हुआ है एंड बहुत ही नया तरीके से fraud हुआ है एंड यूपीआई अकाउंट को पता नहीं कैसे सिर्फ एक मैसेज से हैक कर लिया। मुझे भी पूरा डिटेल्स में पता नहीं है, अगर पता है हो जाएगा तो मैं डेफिनेटली वीडियो बनाकर आप लोगों तक पहुंचाऊंगा, ठीक है। सो गाइस, मान लो अगर आपका यूपीआई अकाउंट हैक हो जाता है तो तुरंत आपको क्या करना है, अपना यूपीआई अकाउंट को ब्लॉक करना है।
बैंक का कस्टमर केयर को कॉल करके, ठीक है, या फिर यूपीआई का कस्टमर केयर को कॉल करके भी आप ब्लॉक कर सकते हो, या फिर डायरेक्ट बैंक पर जाइए एंड बैंक मैनेजर को बोलिए कि मेरा यूपीआई से कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, प्लीज मेरा यूपीआई का जो भी ट्रांजैक्शन होता है मेरे बैंक से उसे आप ब्लॉक कर दीजिए। तो इस तरीके से आपका fraud हुआ पैसा बच जाएगा, ठीक है। एंड मान लो अगर fraud हो जाता है, जो वेबसाइट आप लोग देख रहे हो इस वेबसाइट पे जाके आपको कंप्लेन करना है एंड कैसे कंप्लेन रजिस्टर करना है ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, तो जाके वीडियो देखिए। एंड प्लीज गाइस जितना जल्दी हो सके आपको कंप्लेन करना है। सो गाइस मैं scam से ही रिलेटेड वीडियो बनाता हूं, सो प्लीज अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से शायद किसी का हेल्प हो सकता है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video. मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।